Hello everyone, winter special में ना आज मैं लेकर आ गई हूँ तिल और मूंगफली के लड्डू। वैसे लड्डू मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, हर तरह के लड्डू बनाना भी अच्छा लगता है और इसे खाना भी। वैसे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपको कैसे लड्डू पसंद है। तो चलिए सबसे पहले इसे तो बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए आधा कप मैंने सफ़ेद तिल लिया है और इसे हमने मीडियम आंच पर ही कुक कर लेना है। और तिल में कोई भी कचरा वगैरह हो आप अच्छे से इसे साफ़ कर लीजिएगा। और जब भी इसमें अच्छे से ये फूट जाते हैं ना तिल, तो बस आपको गैस को बंद कर लेना है और इसे निकाल लेना है अलग से प्लेट में। जो तिल है अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसे गरम-गरम हम पाउडर नहीं बनाएंगे, तो रख देते हैं इसे साइड में ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और उसी पैन में एक बड़ा चम्मच हमने देसी घी ऐड करना है। घी की क्वांटिटी भी यहाँ ज़्यादा नहीं लगने वाली। तो अब इसके अंदर हमने गोंद ऐड करना है। सपोज़ अगर आप एक कटोरी भरकर सफ़ेद तिल ले रहे हैं ना, तो उसका आपको चौथाई भाग गोंद ले लेना है, इससे टेस्ट अच्छा आता है। तो गोंद यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से ले लिया था और अच्छे से ये फूल गए हैं। घी में आप इसे ज़रूर से कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और बस अभी इसे रख देना है ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना, तो इसे हमें क्रश कर लेना है। लेकिन इसे मिक्सी में हमें क्रश नहीं करना, बस इस तरह से कटोरी से मैं इसे क्रश कर लेती हूँ। बस क्रश कर लिया, अब इसे रखते हैं साइड पे। अब मिक्सी जार ले लेंगे और जो सफ़ेद तिल हमने ड्राई रोस्ट किए थे ना, इसे हम पाउडर बना लेंगे। लेकिन आपको एक सजेस्ट करूँगी कि आप इसे बहुत ज़्यादा महीन ना करना, वरना इसमें से ऑयल रिलीज हो जाएगा और ये डो बन जाएगा, तो ऐसा ना करें। बस हमको सिर्फ इसे पाउडर ही बनाना है। अब इसके अंदर साथ में हम मूंगफली के लड्डू भी बना रहे हैं, तो मूंगफली इसके अंदर ही ऐड करेंगे। मूंगफली को ड्राई रोस्ट कर लेंगे, इसके छिलके निकाल लेंगे और मिक्सी में इसका भी पाउडर हम तैयार कर लेंगे। अब जो हमने गोंद को फ्राई किया था ना, उसे इसमें डाल देंगे और साथ में एक चम्मच यहाँ पे मैं सौंठ पाउडर भी इस्तेमाल कर रही हूँ। विंटर चल रहा है ना, तो सौंठ पाउडर बहुत ही अच्छा रहेगा। वैसे अगर आप इसमें इलायची पाउडर भी ऐड करना चाहें तो भी कर सकते हैं, लेकिन इलायची पाउडर से ज़्यादा है ना हमें ये जो सौंठ पाउडर रहता है ना, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो बस सारी चीज़ें तो प्रॉपर रेडी हो गई। अब उसी कढ़ाई में हम क्या करेंगे, गुड़ ले लेंगे। तो जितना बैटर है ना उसका हम मेज़र कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे दो कटोरी था, तो उसके हम हाफ कर लेंगे, यानी कि एक कटोरी। अच्छे से बारीक गुड़ को काट ले, इसके अंदर घी पानी कुछ भी ना ऐड करें। बस धीमे आंच पे आप इसे चलाते रहेंगे ना तो ये अच्छे से ही मेल्ट हो जाएगा, इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन हाँ, यहाँ पे आपको इसे बबल नहीं उठाने, ना ही एक या दो तार की चाशनी करनी है। बस जैसे ही मेल्ट हुआ ना, बस इसे गैस को बंद कर लेते हैं और बैटर में हम इसे डाल देंगे और कुछ भी नहीं करना। देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया ना, तो अब हम इसे उठाएंगे और बैटर में डाल देंगे। हाँ, इस वक्त अगर आप एक चम्मच घी ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जब भी हम गरम-गरम गुड़ इसमें ऐड करते हैं ना, तो मूंगफली और ये जो सफ़ेद तिल है ना, उसका जो ऑयल है ना, वो रिलीज़ करता है। तो ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप और भी इसमें घी ऐड करेंगे ना तो वो एक्स्ट्रा ही होगा। वैसे बस इतने ही बैटर में बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा और मिक्स हो जाने के बाद ना अब आप इसके लड्डू बना सकते हैं।
बहुत ही इजी है ये रेसिपी है और फट से बन भी जाती है और आपको इसे बनाकर और इसे खाकर बहुत ही मज़ा आएगा। तो बस छोटे-छोटे ही आप इसे मीडियम साइज़ के लड्डू बना लेंगे और इसकी कोटिंग ना मैंने सफ़ेद तिल से ही कर ली, उसमें से थोड़ी सी जो तिल है ना मैंने बचा लिए थे। हाँ, अगर आप इसकी कोटिंग खसखस से भी करना चाहें ना तो भी कर सकते हैं। और ये जो लड्डू है ना इसके अंदर आप और भी ड्राई फ्रूट वगैरह जैसे कि काजू है, बादाम है, नारियल का बुरादा है, छुहारा है, जो भी आप ड्राई फ्रूट है इसमें ऐड करना चाहें ना तो कर सकते हैं। तो ये लीजिए, यहाँ पे इतने बैटर में ना मैंने कम से कम ग्यारह लड्डू बनाकर तैयार कर लिए थे। बहुत ही मज़ेदार है, पानी का हमने इस्तेमाल नहीं किया तो जाहिर सी बात है कि ये लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, आप इस लड्डू को इस विंटर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं और उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये लड्डू पसंद आएंगे। तो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.